अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। और ये जो लास्ट फ्राइडे हमने ग्रॉसरी की थी तो उसमें हमने जो चावल लिया था, जो स्पेशली मैं जो चावल ले ली थी वो रॉन्ग आ गया था, कोई दूसरी ब्रांड का मैंने ले लिया था। मैंने सोचा चलो दूसरी ब्रांड का ट्राई करते हैं, तो मैंने वो किसी को नहीं पसंद आया। तो फिर मैंने कारफोर से ये ताजमहल चावल जो कि हमारे यहाँ यही यूज़ होता है, तो फिर मैंने ये ऑर्डर किया। और फिर और कुछ सामान भी और थोड़े बहुत घटे बढ़े रहते हैं, तो फिर वो मैंने ऑर्डर किया। तो देखिए वो जो मैंने टेन के जी का जो दूसरा चावल लिया था तो वो मैंने डब्बे में भर लिया है। मैंने दो डब्बों में इस चावल को भर लिया, लेकिन किसी को भी वो टेस्ट, मतलब एक आदत हो जाती है कि जो चावल खाते आते हैं वही चावल का टेस्ट बच्चों को और बड़ों को सबको वही मिलता है। और यहाँ तक कि मुझे भी वो चावल आ, मतलब उतना ख़ास पसंद नहीं आया था, वरना तो यहाँ तो सभी चावल बासमती राइस होते हैं, लेकिन आ, मतलब नहीं पसंद आया बच्चों को, सबको जो है ताजमहल ही पसंद आता है क्योंकि टेस्ट एक लग जाता है, तो वैसे ही उन लोगों को पसंद आया। तो फिर मैंने कारफोर से मंगा लिया। और मेरे हस्बैंड को लगी थी जो है इंस्टेंट वाली भूख और उन्हें बाहर निकलना था, तो मैंने फटाफट से पाँच मिनट के अंदर मैंने मैक्रोनी तैयार की। और मैक्रोनी विदाउट जो है चिकन वाली थी, क्योंकि बहुत ही मुझे पाँच मिनट में जो है तैयार करना था। और मेरे हस्बैंड की आदत होती वैसे बैठे रहेंगे, लेकिन जब कहीं जाना होगा तो एकदम इंस्टेंट पाँच मिनट में बिल्कुल हर चीज़ रेडी होनी चाहिए। तो एकदम सडन बताते हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए, अगर ये है बन जाती है तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं निकल रहा हूँ। तो मुझे फटाफट से मैंने पाँच मिनट में मैक्रोनी तैयार की। और आ, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि मेयोनीज़ वगैरह मत डालना, क्योंकि मेरे हस्बैंड को चीज़ मेयोनीज़ ये सब बिल्कुल भी, Pasta पिज़्ज़ा मैक्रोनी, मतलब उनको ये सब चीज़ें नहीं पसंद है ज़्यादा, मेयोनीज़ और जो है ये चीज़ वगैरह। तो उन्होंने कहा कि विदाउट मायो और विदाउट चीज़ के फटाफट से कोई रेसिपी बना सकती हो तो जल्दी बनाओ। तो मैंने यही मैक्रोनी फटाफट से बना दी और ये पाँच मिनट में रेडी हो गई और बहुत ही टेस्टी थी, क्योंकि मैंने हस्बैंड को दी, हस्बैंड खाएं और कहें वाह पाँच मिनट में तो बहुत अच्छे से फास्ट मतलब तुमने बनाया और टेस्टी भी है। तो बस, लेकिन मैंने धीरे से इसमें बटर ऐड कर दिया, थोड़ा बहुत फ्लेवर को इन्हेंस तो करना ही पड़ता है, अपना अपने हाथों की जादूगरी तो चुपके से दिखानी पड़ती है। तो इसमें बटर डाल दी और थोड़ा सा मैंने इसमें मायनीज़ भी मैंने ऐड ही कर दिया था, हल्का सा, बिल्कुल हाफ टी स्पून से भी कम, जबकि हस्बैंड ने मना किया था, लेकिन मैंने बहुत ही कम जो है इसमें ऐड किया था। वरना जब बच्चों का बनाती हूँ तो अच्छे से भर भर के मैं ऐड करती हूँ तो अच्छा लगता है चीज़ और ये मायो मैंने मैं अच्छे से ऐड करती हूँ।
और बस यहाँ मेरी मैक्रोनी बहुत ही फास्ट रेडी हो गई है, अब मैं हस्बैंड को दूंगी और फिर मैं उसके बाद आप लोग के साथ शेयर करूंगी कि जो है सिस्टर ने मेरे लिए इंडिया से क्या भेजा, इंडिया Lucknow से मेरे सिस्टर ने क्या भेजा, तो मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। क्योंकि तो इंडिया से आना जाना तो सब सभी का लगा ही रहता है, कोई ना कोई आता ही रहता है। तो जो है कोई परदेश में रहता है तो सभी अपने घर से, इंडिया से या पाकिस्तान, जो जहाँ से भी रहता है, अपने कोई ना कोई चीज़ें मंगाते ही रहते हैं। तो बस मेरे लिए घर पे पहनने के लिए कुछ ड्रेसेस वगैरह आउट ऑफ स्टॉक हो गए थे, यानी कि तो जो भी ड्रेसेस थे, क्योंकि वैसे वैकेशन पे मैं जाती हूँ तो फिर वहीं से मैं काफ़ी चीज़ें लेके आती हूँ, अपने ड्रेसेस वगैरह ले आती हूँ। तो इस बार मैं वैकेशन पे नहीं गई तो फिर मैंने अपने ड्रेसेस मंगा ली। तो एक रिलेटिव आ रहे थे तो उन्होंने जो है उनसे मैंने मंगा लिया, क्योंकि मेरी सिस्टर ने भेजा है। तो कुछ तो मैंने मंगाया था और कुछ मेरी सिस्टर ने अपनी तरफ से मुझे gift भी दिया है। तो ये आप देख सकते हैं, ये ड्रेसेस हैं, सिक्स ड्रेसेस हैं, थ्री स्टिचेस और थ्री जो है थ्री मतलब रेडीमेड थे और थ्री जो है सिस्टर ने स्टिच करवा के इंस्टेंट एक ही दिन में स्टिच करवा के उन्होंने भिजवाया है। तो अब चलिए मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ कि ये ड्रेसेस कैसे हैं। तो चलिए फर्स्ट ये पिंक ड्रेस से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि पिंक मेरा फेवरेट है। पिंक, येलो और फ़िरोज़ी, ये सारे कलर मेरे फेवरेट हैं। तो चलिए पिंक से स्टार्ट करते हैं। तो ये है, ये अनस्टिच था ये ड्रेस और ये मतलब सूट था पूरा अनस्टिच। तो इसे मेरे सिस्टर ने जो है स्टिच करवाया है। मैंने अपना जो है मेज़रमेंट उन्हें व्हाट्सएप कर दिया था, तो उस हिसाब से उन्होंने स्टिच करवा के जो है भेजा है। और और ये पिंक कलर में है और इस पर एम्ब्रॉयडरी है, जैसे कि वाइट एम्ब्रॉयडरी है, ये रेशम से बनी हुई है और इसका कपड़ा शिफॉन का है और इसके साथ इनर मतलब दिया ही गया था और ये ट्राउज़र है। तो फटाफट से जो है सिलवा के सिस्टर ने भिजवा दिया। ये ट्राउज़र है और इसका दुपट्टा बहुत ही प्यारा सा है, प्योर शिफॉन का दुपट्टा है, एकदम हल्का है और बहुत ही सॉफ्ट और एकदम मक्खन जैसा इसका दुपट्टा है। इस पर ऑल ओवर ही एम्ब्रॉयडरी बनी हुई है। ये मुझे काफ़ी पसंद आया और बहुत ही मक्खन जैसा, ये देख सकते हैं, बहुत ही सॉफ्ट जो है ये दुपट्टा है इसका। तो कलर भी मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ये प्याजी कलर का जो ड्रेस है ये भी काफ़ी अच्छा है और ये कॉटन पे है और बहुत ही सॉफ्ट और आरामदेह है और इसके साथ भी अस्तर वगैरह लगा हुआ है और ये रेडीमेड ड्रेस है और ये डेली वेयर के लिए बहुत ही अच्छा है और बहुत कंफर्टेबल है। और इस पर एम्ब्रॉयडरी भी बनी है, बहुत ही हल्की सी, मतलब बिल्कुल जो फ्लैट एम्ब्रॉयडरी होती है, ये नहीं कि चुभने वाली वगैरह नहीं है। इसके बैक में धागे वगैरह ऐसा नहीं कि उभर के आ रहे हों जो आपको चुभे, तो काफ़ी कंफर्टेबल इसका कपड़ा है। इसके जो है मोड़ी पे भी देख सकते हैं आप, जो है ऐसे एम्ब्रॉयडरी के पैचेस लगे हुए हैं। और इसका दुपट्टा जो है वाइट कलर का है, वाइट नेट का है, काफ़ी अच्छा है। और अब देखते हैं नायरा ड्रेस जो कि बड़ा फेमस था ईद बकरीद में, तो बड़ा नायरा कट का नाम सुनी थी, लेकिन सऊदी में रियाद में तो यहाँ पे कुछ भी नायरा का आता पता नहीं था, क्योंकि यहाँ ज़्यादातर पाकिस्तानी सूट की ज़्यादा डिमांड होती है, तो यहाँ ज़्यादा हम लोग पाकिस्तानी सूट ड्रेस वगैरह ख़रीद लेते हैं, जो कि हैवी बहुत, जैसे ईद बकरीद में लेते हैं तो हैवी होते हैं, तो इसलिए मैंने जो है डेली वेयर के लिए इंडिया से मंगवाया, क्योंकि इंडिया कॉटन अच्छा होता है और बहुत ही कंफर्टेबल होता है और गर्मियों में तो बहुत ही ज़बरदस्त इसका जो है हम लोगों को असल में वहीं की पहनने की आदत है कॉटन इंडिया के, तो काफ़ी आरामदेह होता है। तो ये देखिए ये नायरा कट है, तो यही साइड से ये जो है चौक जो है उसकी ओपन होती है, तो इस वजह से ये नायरा कट फ्रॉक स्टाइल में, बट ये साइड से चौक कट वो होते हैं, कट होते हैं और ये इस टाइप से पेटी टाइप बना होता है और ये नेक पे एम्ब्रॉयडरी वगैरह होती है, बहुत डिज़ाइन होती है नायरा कट में। तो ये एक ये फ्रॉक है, ट्राउज़र है और इसका कॉटन का दुपट्टा है और ये भी बहुत ही ज़्यादा इसका कपड़ा अच्छा है, बहुत ही कंफर्टेबल है। और अब इस ड्रेस की बात कर लेते हैं। ये भी डेली वेयर कॉटन के ड्रेस है। इसका ये दुपट्टा है और काफ़ी अच्छा दुपट्टा है, इस पर चुटकी के गोटा लगा हुआ है, चुटकी वाला, और दुपट्टा भी काफ़ी ठीक ठाक है, लंबा है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि दुपट्टा भी काफ़ी लंबा, लंबाई चौड़ाई में ठीक ठाक है, चौड़ा तो बहुत नहीं है लेकिन लंबाई अच्छी खासी है और मतलब डेली वेयर के लिए तो बेस्ट है। और इसका ट्राउज़र है और सिस्टर ने जो है जो सूट रेडीमेड लिए थे, जैसे ये रेडीमेड है तो जो सूट रेडीमेड लिए थे और नायरा वाला भी जो है वो भी रेडीमेड है, तो उनको मेरी सिस्टर ने जो है अपने हाथों से मशीन से उसको जो सिलाई होती है उसे जो है डबल कर दी थी ताकि ये मज़बूत हो जाए और इसकी सिलन वगैरह ना खुले। तो एक ये भी ड्रेस बहुत ही अच्छा है और कलर भी इसका बहुत ही अच्छा खिलता हुआ कलर है और जो है इस पर भी हल्के से नेक पे एम्ब्रॉयडरी है और कपड़ा भी इसका अच्छा कॉटन सॉफ्ट कॉटन है। और अब मैं ये आपको दिखाती हूँ, ये तो बहुत ही प्यारा मुझे इसका कलर लग रहा है, कलर कॉम्बिनेशन। इस पर जो मल्टी कलर पे आया है, पिंक, ऑरेंज और इस टाइप के है। और नेक पे जो है हल्के से जो है चुटकी वाला जो जो गोटे वाला काम होता है वो है। आपको मैं नज़दीक से दिखाती हूँ कि इसके ऊपर जो है गोटे की हल्के सी एम्ब्रॉयडरी बनी है नेक के पास और काफ़ी कंफर्टेबल इसका कपड़ा है और सॉफ्ट कॉटन है। ये देख सकते हैं ये हल्की सी एम्ब्रॉयडरी है। ये भी डेली वेयर के हिसाब से बहुत ही मतलब अच्छा लगा मुझे। और इसका दुपट्टा भी का, काफ़ी सॉफ्ट सा है और जो है इसका ट्राउज़र भी कॉटन है। तो ये सारे ड्रेसेस आप मुझे मेरे किचन में और मेरे व्लॉग में जो है पहनते हुए नज़र आएंगे। यानी कि जब मैं इसे पहन के काम करूँगी तो आप लोग इसे देखेंगे कि हाँ मैंने ये ड्रेसेस पहने हुए हैं और ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये कलर कॉम्बिनेशन और इसके जो है फैब्रिक वगैरह जो है बहुत ही अच्छा था। और एक ये ड्रेस देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा है और कलर भी बहुत ही अच्छा और इसका दुपट्टा तो प्योर शिफॉन का है, बिल्कुल ठंडा ठंडा सा लग रहा था, अच्छा लग रहा था। और इसकी मोड़ी पे जो है जो सिस्टर ने ये पैच लगवा दिया है और काफ़ी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये भी जो है अनस्टिच था, इसे सिस्टर ने सिलवाया है और इससे पहले जो मैंने दिखाया था वो भी अनस्टिच था, उसे भी सिस्टर ने सिलवाया। तो तीन जो है सूट सिस्टर ने सिलवाए हैं और तीन सूट जो है रेडीमेड है। और ये देख सकते हैं इस पर ये जो लेसेस लगी हैं और जो पैच लगे हैं लेस के वो काफ़ी अच्छे से अच्छे लग रहे हैं। और इसके जो एम्ब्रॉयडरी है और मतलब कपड़ा वगैरह बहुत अच्छा है और मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। और अब मैं इंशाल्लाह कल से इसे पहनना स्टार्ट करूँगी और आप लोग मेरे जो है व्लॉग में मुझे पहने हुए देखेंगे। तो साथ में ही सिस्टर ने ये मिठाई भेजी थी, तो मिठाई तो आधी मतलब वो ख़त्म भी हो गई, हम लोगों ने खा भी ली क्योंकि ये डब्बे से मैं बाहर निकाल दी थी क्योंकि वो कार्टन का जो वो होता है वो थोड़ा सा डब्बा जो होता है वो दब गया था सामान में, तो उसे मैंने निकाल के प्लेट में रख के मैं इसे फ्रिज में रख दी थी क्योंकि ये खोए की और काजू बादाम की बर्फ़ी टाइप कोई बर्फ़ी थी। तो और ये भी सिस्टर ने भेजा है, इसे खस्ते टाइप, इसे पता नहीं क्या बोलते हैं, सिस्टर ने भेजा है। तो इसे भी मतलब जिस उसमें था उसमें बहुत ही ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब हो गया था, तो उसे मैंने इस डिब्बे में रख दिया है। तो ये बहुत ही जो है अच्छा लग रहा है, ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी क्रंची है। और साथ में सिस्टर ने ये बैंगल्स भी भेजी हैं और बैंगल्स मुझे बहुत पसंद है और ये बहुत ही प्यारी है और ख़ूबसूरत लग रही है। ये सारी शॉपिंग सिस्टर ने Lucknow से की है क्योंकि मेरी सिस्टर Lucknow में रहती है, तो सिस्टर ने Lucknow से जो शॉपिंग की है मुझे बहुत ही पसंद आई। Thank you so much.
और व्लॉग में मेरी चूड़ियों को भी आप साथ में देखेंगे, जैसे कि ये चूड़ियाँ काफ़ी दिन से मैं पहनी हुई हूँ, जबकि मेरे पास चूड़ियों का पूरा स्टॉक है, लेकिन मैं अभी चेंज नहीं की हूँ। अब मैं ये सारी चूड़ियाँ पहन के आपको आपके साथ शेयर करूँगी कोई भी रेसिपी वगैरह कुछ भी। तो ये सारे ड्रेसेस जो है इंडिया से आए हैं, सिस्टर ने भेजे हैं। आई होप कि आपको ये ड्रेसेस पसंद आए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।